HELLO GUYS, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब एकदम बढ़िया हो गए। आज हमारे सामने खड़ी है होंडा की आने वाली Elevate. ये एक कॉम्पैक्ट साइज एसयूवी रहती है और इसके जो कंपटीशन में जो गाड़ियाँ आती हैं वो सबसे पहले आ जाती है Hyundai की Creta, किया की Seltos और नेक्सा की तरफ से आने वाली Grand vitara. तो ये जो गाड़ियाँ हैं ये सारी कॉम्पैक्ट साइज एसयूवी में आती हैं। तो मेन क्या चीज़ अट्रैक्ट करती है एक कस्टमर को, सबसे पहला पॉइंट हो जाता है इसका प्राइस। तो उसका जो प्राइस रहने वाला है वो रहने वाला है ten point nine nine lakhs to sixteen lakhs. ये इसका एक्स शोरूम प्राइस रहने वाला है, जो कि हर गाड़ी जो इसके सेगमेंट के अंदर है उसका प्राइस जा रहा है ट्वेंटी लैक्स से अबव। तो मेन चीज़ एक तो ये अपना प्लस पॉइंट हो जाता है। अब बात करते हैं हम इसके डिटेल में, वो भी फ्रंट से। तो सबसे पहले यहाँ आपको देखने को मिल जाती हैं डी आर एल्स विद इंडिकेटर्स। ये आपको मिलते हैं दो एल ई डी सेटअप्स और जिसका फॉग लैंप है, फॉग लैंप भी आजकल काफ़ी गाड़ियों में अपने कट ऑफ होने लग गए, तो पर होंडा इसमें दे रही है projector fog lamps with L E D. यहाँ आपको टो हुक देखने को मिल जाता है, यहाँ अपने रगड़ प्लेट्स देखने को मिलती है, ये मिल जाता है भाई इसका एक एयर वेंट। और बात करें ये जो अपनी पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर जो ग्रिल देखने को मिल रही है, यहाँ पे आपको क्रोम गार्निशिंग देखने को मिल जाती है। अब हम बात करें अगर इसका साइड प्रोफाइल में, तो इसका जो साइड प्रोफाइल में हम आते हैं सबसे पहले हमें देखने को मिलते हैं इसके डायमंड कट एलॉयज। और डायमंड कट एलॉयज के साथ जो इसका टायर प्रोफाइल है वो है two fifteen fifty five R seventeen. ये आपको मिल जाता है फ्रंट डिस्क में एंड रेयर ड्रम ब्रेक्स के साथ। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर हम बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस आपको जो इसके अंदर देखने को मिल रही है वो मिलती है दो सौ बीस एम एम की, जो कि अपने सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। जो मेनली जो इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक थार से मैच करती है। कॉम्पैक्ट साइज एसयूवी में जो थार है उसकी अभी तक सबसे ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस थी और उसकी मैचिंग के अंदर अपनी Elevate की भी ग्राउंड क्लियरेंस आ जाती है। तो अगर हम Seltos, Grand vitara और Creta के हिसाब से देखें तो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इसके डायमेंशंस की, तो लेंथ है four hundred thirty twelve M M, width है एक हज़ार सात सौ नब्बे, हाइट है सोलह सौ पचास एम एम, व्हील बेस है टू हंड्रेड एंड सिक्सटी फिफ्टी और इसकी व्हील बेस बन जाता है वो है दो हज़ार छः सौ पचास। तो इसका जो व्हील बेस वगैरह भी है वो भी अपना काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है। फ्यूल रेट की अगर हम बात करें तो फ्यूल टैंक इसका मिल जाता है फोर्टी लीटर्स का, जो कि अपने सेगमेंट के हिसाब से हल्का फुल्का कम है नॉर्मली, ठीक है। पर एवरेज जो इसकी जो कंपनी जो क्लेम कर रही है वो कर रही है सोलह से सत्रह। सेफ्टी की बात भी अगर हम अब कर लेते हैं थोड़ी बहुत, तो इसके अंदर सबसे जो मेन चीज़ आपको देखने को मिलती है जो कि इस सेगमेंट में कहीं और नहीं मिल रही है, वो क्या मिल रही है, साइड मिरर्स के नीचे लेफ्ट साइड में आपको यहाँ कैमरा देखने को मिलता है। जब आप इंडिकेटर को ऑन करते हैं तो इंफोटेनमेंट स्क्रीन के अंदर आपका इंडिकेटर ऑन हो जाता है। अगर हम बात करें इसके एडास की, तो लेवल टू एडास इसके अंदर आपको देखने को मिलता है कैमरा बेस्ड, और इसके अंदर लेवल टू का मिलता है वो भी अपना होंडा का ओरिजिनल जो होता है वो इसके अंदर लगाया जा रहा है। काफ़ी कंपनीज हैं जो कि आपको रेडार बेस दे रही हैं, पर इसके अंदर आपको जो मिलता है वो कैमरा बेस देखने को मिल जाता है। तो अब बात कर लेते हैं हम इसके रेयर प्रोफाइल की। रेयर प्रोफाइल पर जब हम आते हैं तो यहाँ आपको मिलता है shark fin antenna, stop mount lamp, और यहाँ आपको ये आपका नोजल हो गया और ये अपना हो गया वाइपर। यहाँ मिल जाते हैं आपको डिफॉगर।
इसकी जो लुक है प्रीमियम काफ़ी लगती है रेयर से भी। यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया क्रोम गार्निशिंग देखने को मिल जाती है। और अगर हम बात करें टेललाइट की तो ये आपको एलईडी बेस्ड टेललाइट देखने को मिलेगी। यहाँ मिलेगा इंडिकेटर, यहाँ मिलेगा रिवर्स लाइट। और इधर की बात करें तो यहाँ मिल जाता है आपको कैमरा, यहाँ मिलती है नॉर्मल मैग्नेटिक स्विच जो कि आपका जिससे बूट ओपन हो जाता है। चार अपने को देखने को मिलते हैं इसमें सेंसर्स, ये मिल जाता है अपना रिफ्लेक्टर। और अब कर लेते हैं बूट को हम ओपन। तो बूट को हम जैसे ही ओपन करते हैं, ये देख लीजिए हाइड्रोलिक्स इसके अंदर में दिए गए हैं। यहाँ कुछ अपनी मिल जाती है इंसुलेशन। इंसुलेशन के देखने के बाद अब बात आ गई है बूट स्पेस की। तो बूट स्पेस जो है इसकी अपने सेगमेंट में काफ़ी बड़ी है। क्या है ऐसी बोल रहा हूँ, 458 लीटर्स की अपनी इसकी बूट स्पेस है। यहाँ पे आपको लैम्प देखने को मिल जाता है, दो अपने हुक्स मिल जाते हैं हैंगिंग के लिए। यहाँ आपको बूट कवर भी देखने को मिल जाता है, जिसके नीचे आपको जो स्टेपनी देखने को मिल रही है वो मिलती है एक साइज नीचे 16 इंची की विद स्टील रिम। ठीक है यार, ये छोटी मोटी तो चीज़ें अपनी चलती हैं। यहाँ अगर हम बात करें सीट्स की तो 60-40 स्प्लिट के अंदर आपको सीट्स देखने को मिल जाती है। यहाँ मिल जाते हैं अपनी कुछ पार्सल ट्रे। अब चलते हैं हम इंटीरियर में। इंटीरियर जो इस गाड़ी का है वो काफ़ी प्रीमियम लगता है। क्यों? क्योंकि ऐसा इंटीरियर 40 टू 50 लैक्स में भी नहीं आता है जो कि आपको होंडा अपनी Elevate के अंदर ऑफर कर रही है। ऐसा जो इंटीरियर है सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। यहाँ मिलता है अपना मिलता है अपना रिक्वेस्ट सेंसर। कर लेते हैं डोर को ओपन। डोर ट्रिम हम जैसी नोटिस करते हैं तो इसके अंदर आपको यहाँ फुली लेदर टच देखने को मिलता है विद स्टिचिंग। यहाँ मिलता है हार्ड को हार्ड प्लास्टिक, ये मिलता है आपको ग्रे टच में। यहाँ मिलती है आपको door handles silver and grey ish mix में। यहाँ मिल जाती है आपको कुछ स्पेस, यहाँ स्पेस, वाटर बॉटल होल्डर, इधर भी आपको कुछ अपनी स्पेस वगैरह देखने को मिल जाती है। ये सारे आपको विंडोज़ ऑप्शंस हो गए। यहाँ से आप अपना अनलॉक लॉक वगैरह कर सकते हैं, यहाँ से आप अपना साइड मिरर वगैरह फोल्ड अपना कर सकते हैं। बात करें अगर हम इसकी सीट्स की तो सीट्स की जो क्वालिटी है वो काफ़ी आपको प्रीमियम लगेगी, क्योंकि ऐसा हेडरेस्ट कहीं नहीं मिल रहा है जो कि आपको होंडा दे रही है। यहाँ आप देखते हैं तो देख लीजिए क्या ही प्रॉपर इसकी फिनिशिंग आती है लेदर टच के अंदर। यहाँ फुली इसकी जो बकेट फिटिंग है ये काफ़ी मेरे को अच्छी लग रही है यार। एक बार देख लेते हैं हम बैठ के, तो ऐसी कुछ मिल जाती है अपनी की नॉर्मल अनलॉक लॉक के साथ। अब बात करते हैं हम इसके स्पीडोमीटर की। तो स्पीडोमीटर जैसा आप देख सकते हैं ये अपने टी एफ डिस्प्ले आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, यहाँ मिल जाता है एनालॉग डिस्प्ले। और यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ से आप अपने स्पीडोमीटर की ब्राइटनेस वगैरह अपनी सेट कर सकते हैं। यहाँ से मिल जाता है इंजन स्टार्ट ऑफ बटन। और अगर हम बात करें हम इसके स्टीयरिंग व्हील की, तो स्टीयरिंग व्हील पर अपने काफ़ी हद तक कंट्रोल्स वगैरह मिल जाते हैं। क्रूज कंट्रोल आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ वॉइस कमांड के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं with volume up and down. और अगर हम बात करें इधर साइड की। तो जैसे मैं आपको बता रहा था कि अगर हम यहाँ से इंडिकेटर अगर हम देते हैं तो अपना जो लेफ्ट व्यू है मिरर में देखना तो पड़ता ही है, उसके साथ साथ आपको यहाँ कैमरा भी देखने को मिल जाता है जो कि आपको वहाँ का व्यू सारा आपको दिखाएगा। तो एक ही काफ़ी बेटर फीचर हो जाता है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं ये अपना इधर का अपना कैमरा स्टार्ट हो गया। तो ये कैमरा अपना कैसे स्टार्ट हुआ, अभी हमने इंडिकेटर नहीं दिया है। यहाँ पे आपको ये बटन देखने को मिल जाता है जिसको अगर आप प्रेस करेंगे तो ये अपना ऑन हो जाएगा। नॉर्मली अगर आप इसको ऑफ ऑन कर सकते हैं यहाँ से। अब मेन इसका एक और ये फीचर ऐड हो जाता है, और जिस टाइम आप इंडिकेटर नहीं भी देते हैं तो भी इसको आप यहाँ से बटन प्रेस करके ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये अपने नॉर्मल वाइपर के स्विचेस हो गए, यहाँ से कर लेते हैं हम इसको ऑफ। अब मैं आपको एक बार चेक करवा देता हूँ इसका बाकी का इंटीरियर। इंटीरियर में सबसे पहले जो हम देखने को मिलता है वो क्या मिलता है, यहाँ पे आपको पूरा लेदर टच देखने को मिलेगा। यहाँ मिलता है आपको वुडन टच, जैसे आप देख सकते हैं ये प्रीमियमनेस की एक निशानी हो जाती है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ आपको लेदर टच मिलता है, यहाँ वुडन टच देखने को मिलता है। अगर हम बात करें आईआरवीएम की तो आईआरवीएम देख सकते हैं भाई फ्रेमलेस आपको देखने को मिलता है, यहाँ आपको एलईडी लाइट्स देखने को मिल जाती हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसके सनरूफ की। तो सनरूफ भी आप देख सकते हैं नॉर्मल सनरूफ है, सेफ्टी मेजर्स को ध्यान रखते हुए इसमें ऐसी नॉर्मल सनरूफ दी गई है जिसको आप यहाँ से अपना कवर कर सकते हैं। तो क्वालिटी में काफ़ी अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे देखें तो आपको नॉर्मल वाइजर देखने को मिलेगा, और इधर की बात करें तो आपको ये नॉर्मल अपने लाइट्स के साथ वाइजर इधर देखने को मिल जाता है। एक ही छोटी सी कॉस्ट कटिंग है, ये तो कोई बात नहीं है, इसमें कोई इतना इशू नहीं होता। मैं आपको एक बार चेक करवा देता हूँ भाई इसका एक बार रेयर चेक कैमरा अपना कैसे देखने को मिलता है। तो आप देख सकते हैं ये जो अपना कैमरा आप देख रहे हैं ये आपको इतना कुछ अपना कैमरा देखने को मिलेगा, जिसके अंदर तीन मोड्स आपको देखने को मिलते हैं, वाइड में, एकदम स्ट्रेट एंड एकदम आपकी गाड़ी के नीचे। ये कोई पत्थर वत्थर तो नहीं है। तो ये आपका काफ़ी बढ़िया कैमरा देखने को मिलता है। काफ़ी लग रहा होगा कि यार ये डार्क है तो इन्होंने भाई ये फिल्म चढ़ा रखी है जिसकी वजह से ये अपना ऐसा है। तो यहाँ पे आपको डुअल ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको देखने को मिल जाता है, ये कुछ अपने फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ बात करें तो आपको यहाँ मिलता है वायरलेस चार्जर, बारह वोल्ट का सॉकेट, यहाँ से आप अपना वायरलेस चार्जर को ऑन ऑफ अपना कर सकते हैं। दो अपने सी टाइप पोर्ट मिल जाते हैं। ग्लव बॉक्स की बात करें तो ग्लव बॉक्स आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी स्पेस आपको देखने को मिल जाती है। तो इसके अंदर मिलते हैं चार स्पीकर, चार ट्विटर्स। अब चलते हैं पीछे। तो पीछे वाली रो में आने से पहले आपको यहाँ दिखा देता हूँ, दो अपने कप होल्डर्स देखने को मिल जाते हैं, six speed manual gear box देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिलती है हैंड रेस्ट, जिसके अंदर अपनी काफ़ी अच्छी स्पेस देखने को मिल जाती है। ये भी फुल आपका लेदर टच के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। तो पीछे वाली सीट पर अब हम चलते हैं। ये मैंने भाई अपने हाइट के हिसाब से अपनी फिक्स कर रखी है, ज़्यादा आगे पीछे मैंने नहीं करी है। अब कर लेते हैं पीछे का डोर ओपन। डोर ओपन हम जैसे करते हैं तो अपने यहाँ दो अपने हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं, बीच में अपना हैंडरेस्ट देखने को मिलता है। अब बैठ जाते हैं अपनी सीट पे। सीट पे बैठते ही जो आपको एक व्यू मिलता है ना फ्रंट का, ये काफ़ी एक वाइड लुक देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर हम देखें तो नी रूम अपना काफ़ी अच्छा है, थाई सपोर्ट की बात करें, थाई सपोर्ट भी भाई अपना काफ़ी अच्छा है। यहाँ डुअल आपको वेंट्स देखने को मिल रहे हैं। हेडरूम की बात करें, हेडरूम में भी कोई इशू नहीं है, जो कि इसकी बाकी गाड़ियों के अंदर थोड़ा बहुत ही इशू आता है। Seltos वगैरह में अगर हम देखें, मेरी हाइट का जो बंदा है वो थोड़ा यहाँ पे उसका सर वगैरह टकराता है। पर इस गाड़ी का मेन फीचर है कि इसमें हेडरूम ना काफ़ी अच्छा दिया गया है। मेन होंडा की गाड़ियों में दिक्कत क्या आती थी कि भाई जो इसका हैंडरेस्ट होता था वो काफ़ी नीचे टकराने लगता था, तो इसमें भाई वो इशू नहीं है। इसमें भाई इन्होंने सुधार कर दिया है, यहाँ पे अपना हैंडरेस्ट टच नहीं होता। और दो कप होल्डर्स आपको इधर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे भी आप देखें तो भाई कपड़ा अच्छा इधर यूज किया गया है, तो क्वालिटी भाई इसमें प्रीमियम लगेगी आपको। छह एयर बैग्स इसके अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हो साइड कर्टन बैग्स की आपको यहाँ बैजिंग देखने को मिल जाती है। ये पार्ट भी भाई आपका एलईडी स्विच में, व्हाइट एलईडी में आपको देखने को मिल जाता है। तो चार मिलते हैं इसमें स्पीकर्स, चार मिलते हैं ट्विटर्स, छह एयरबैग्स देखने को मिल जाते हैं, दस इंची की अपनी इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने को मिल जाती है और एलईडी अपना हाफ टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलता है विद एनालॉग डुअल अपना क्लाइमेट कंट्रोल। यहाँ मिलता है वायरलेस चार्जर और इधर मिलता है आपको वायरलेस चार्जर को ऑन ऑफ करने का बटन। यहाँ से आप अपना देख सकते हैं कि आपके लेफ्ट साइड में कोई गाड़ी तो नहीं है, तो वो भी मैंने आपको बता दिया। तो ये प्योरली अगर हम गाड़ी देखें, ये एक प्रैक्टिकल कार है। तो आपने देख लिया, ये कुछ अपना इंटीरियर देखने को मिल जाता है। अब हम कर लेते हैं इसके एक बार हुड की बात। जैसे ही हम यहाँ से करते हैं बोनट को ओपन, तो जो इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस है वो आपको क्या देखने को मिलते हैं, इसमें मिलता है भाई अपना वीटेक इंजन। और मैं कर लेता हूँ एक बार हुड को ओपन। अगर हम बात करें इसके इंजन स्पेक्स की, तो आपको 1500 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जिसकी बी एच पी है 119 और टॉर्क मिल जाता है 145 का। तो आप देख सकते हो भाई काफ़ी भरा भरा इंजन है, कोई ऐसा इशू नहीं है। नीचे भी अगर आप देखते हैं तो नीचे भी आपको कवर प्लेस देखने को मिल जाता है, जिससे अपना इंजन की एक लाइफ होती है वो काफ़ी बढ़ जाती है। यहाँ आपको इंसुलेशन देखने को मिल जाता है। तो गाड़ी भाई कैसी लग रही है आपको कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मेरे हिसाब से जो गाड़ी है काफ़ी प्रैक्टिकल है। अगर हम इसके दूसरे कॉम्पिटिटिव गाड़ियों से देखें, Seltos, Creta and Grand vitara, तो अगर आपके पास चॉइस हो कि आपको इन चार गाड़ियों में से पिक करनी है, कौन सी आप पिक करना चाहेंगे, होंडा का रिलायबल इंजन या मारुति सुजुकी की एवरेज या ह्यूंडई या फिर किया का एक बस फीचर्स वाला पार्ट, तो कौन सा आप चूज़ करना चाहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वापस से मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो प्राइस है वो है ten lakh ninety nine thousand to sixteen lakhs, ये इसका एक शोरूम प्राइस है। तो कैसी लगी आपको पूरी वीडियो? वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लास्ट में एक चीज़ बोलते हैं, जय श्री राम, जय श्री राम भाई, और do subscribe my channel. Bye bye.